गुड मॉर्निंग आपको एक बड़े दिल्चस्त इंफर्मेशन शेर करना चाहूंगा अटोमी 2010 में यूएस में लॉंच हुआ था 2009 में कोरिया में हुआ था इसके पीछे यह कारम था जब हैंग इनकी सीओ को पुछा गया कि आप एक कोरियन एक साउथ एशियन कंपणी है अब यूएस इतनी बड़े एक जैंट नेटवर्क मार्केटिंग की दुनिया है उसमें आप जाके लांच करेंगे इस अपर्चुनिटी को तो यह बैकफार भी हो सकता है क्योंकि वहां पर इतनी अच्छे अच्छे कंपणीया है तो हैंग इन पार्क ने उस समय बताये थे कि मेरा प्रॉड़क इतना अच्छा है और मेरे प्रॉड़क की प्राइस इतना रिजनवल है I am 100% sure कि यह USA मार्केट में भी इसका पकड मतलब धीरे धीरे एक अच्छा मजबूती पकड बना लेगा तो उन्होंने उसी वरोसे का साथ उसी confidence का साथ उन्होंने बोले नहीं अगर मुझे लांच करना है Korea का South Korea का बात तो मुझे लांच करना है fast USA मार्केट में जहां पर tough competition है अगर उस competition को हमारा product और हमारा system जहल सकता है तो no doubt इस सारा दुनिया में फैलने के लिए मुझे ज़्यादा वक्त नहीं लगेगा So let us take the tough challenge first right तो उन्होंने easily वहां पर लांच किये थे and आप भी जानता है हम लोग भी सभी जानता है कि network marketing दुनिया का गड़ है America आपने hardly सुना होगा बाहर का किसी देश का company का कोई business direct selling a business अमेरिका में जाके टिक पया hardly मैं तो नहीं सुना है इंडिया का तो कोई भी company नहीं ह तो इसके पीछे यही कारण है कि वह बहुत ही advanced network marketing के level में ओलोग है लेकिन एटो में भी पीछे नहीं तो एक confidence का साथ जब launch किया था उस समय में दो अज़ा दर्स में ज्यादा तर यूएस में network leaders ने इस तरफ पुद्हान नहीं दिये कि उनके अंदर में एक feeling होता है कि we American are the best लेकिन दस साल लगा उसे धीरे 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 जादे लोग इसमें इंवल्ब नहीं वह इनिशाली दो चार पांच साल लगा समझने के लिए फिर यूएस मार्केट में देखा गया कि इस product का जो प्राइस है और इसकी quality है बहुत ही सांदार है तो कुछ दिन तर क लोगों ने साइद ये सोचे थे कि एक कोई एक एक एशियन कंपणिया है क्या इसके आउकात होगा क्या इसकी quality का गुनबता होगा लेकिन बात में जब पता चलता उनको कि नहीं ये product अच्छा है इसकी price भी अच्छा है धीरे धीरे कुछ नेटवर्क मार्केटर ने आने ल लेकिन उन्होंने भी अच्छे अच्छे बड़े बड़े मार्केटर आने लगे वहां पर अभी सेल्स मास्टर आप देखिए 2000-19 का अप्रिल 15 से जानवारी 15 से अप्रिल 15 तक का आपने तीन माईना का देखिए वहां पर και अटमी का बिजनस था बहुत इस आन्दर रहा होगा नहीं तो आप देखिए 244 जल्स मस्टर बने थे तीन माईना का अन्दर 44 डाइमंड मस्टर बने थे साथ सेरन रोज बने एंड दो बने स्टार मस्टर यह अटलंटा, जर्जिया फ्लोरेंस लिंडोर एंड आइटिंग डाइट हमारा संथिल जी वहाँ पर यूएस में है मैं उनको जरूर दर्खास करूंगा कि वहाँ पर जो है उसमार्केट से कुछ कुछ लोग अभी नाओ यह आर थेंगिंग अबाउट इस एटोमी की एटोमी को अगर हमने अजे केरियर की तरह काम किया जाए तो कैसे हो सकता है तो यह है, मैं एही को हूँगा कि कोई भी मार्केट में जाता है एक प्रॉड़क्त जितने डेपलब कंट्री का मार्केट में कोई अधर कंट्री का जाता है तो टॉप कंपेटिशन होगा लेकिन उस कंपेटिशन में जो एक बार खड़े उतरेगा तो यह बहुत बढ़ा बिजनस करेगा उस कंपेटिशन मैं उमिद करता हूं कि अगला और दूर चलते हैं कितनी इसकी मार्केट में लोगों का तरफ से कितनी डिमांड है इस प्रॉड़क्त का फिर इस अपर्चुनिटी का पोटेंशियल कितना है ओके तो मैं यही कहूंगा फ्रेंड्स जे आगर आप इतना सोची आगा 244 अमेरिका में जहां आजारों नेट्वरक मार्केटिंग है उस पसे कई 100 नेट्वरक मार्केटिंग 100 अगर देखा जाए तो टॉप 100 में आप देखें कि मैक्सिमूम यूसमी है तो इसी स्तीती में अगर उन्होंने बिजनस का फ्यूचर अभी दिखें धिरी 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 बढ़ रहा है तो एटोमी जब इंडिया में लांच करेगा मैं आपको इतना ही कहूंगा कि यह थोड़ा अलग सिट्वेशन होगा दो 244 अगर सेल्समास्टर यूसमार्कर से तीन माहिन में निकला मैं दाबे से कहता हूं कि अटोमी में इंडिया में हर माहिना हंड्रेट्स अप सेल्समास्टर निकलेंगे कोई संधिया में यारे मीज़ा में नहीं है क्योंकि देखिए देखिए पॉतनी में पकेण में नहीं है या उनकी पोटेशल कई डेखिए है बहुत था एंगलने सार देखेंगे तो यह जो एकडियल बैस्त इंडिया में से झेली है अगर इसमें आते हैं, तो साय इस वन अभी बेस्ट कंपनी अमग अग्जिस्टिंग कंपनी कई लोग इमोशनी बोलते हैं, एक यार, वो क्यार, I think you know that, वो कहते हैं कि सबसे बेस्ट एह है, सबसे बेस्ट एह है, लेकिन मैं आपको कहता हूँ कि आप भी साय जानता है जो लोग अिमि है साय बेस्ट अभी तक लोगों ने देखा नहीं है, अतपमी आने काद इनको पता चालेगा बेस्ट कंपनी में क्या फीचर्स रहना चाहिए बेस्ट कमपनी का प्रोड़क्ट प्राइसिंग कैसे होना चाहिए बेस्ट कमपनी का जो आने वाला फ्यूचर का जो एक प्लान होगा यह कितनी दीन कितनी तक इनका प्लान है प्रोग्राम है एक्टमी का प्रोग्राम है सौ साल रंग करने के लिए एक सो साल चलने के लिए Éक वी का प्लान है अब सूचिए कितने कमपशिए सव साल को टर्गेट करके कमपशिश कैया उसी एक बीजन से काम करता है सायद आपको नहीं मिलीगा सव साल का अंदर आप देखिए कितने कमपशिए प्लान बदले प्रॉड़क्क चेंज की जो कि एक प्लान का पॉइंट से देखिए, प्रड़क्ट से देखिए, फ्यूचर से देखिए, सारी हंगल से, इसमें बहुत समय से इंतजार कर रहा है कि एक अच्छे अपरचुनिटी को तलाश कर रहा है, जिसमें वो अपना जिंदेगी और अपना सारा सपना जो है, वो उसमें पू हमारा इंडिया में हर माइन ही 200-300 निकलेंगे, तो एगें, मैं आप सब को एक कहने का मकसद मेरा यही है, इस आउडियो से, क्योंकि साइद लिख के मैं आपको इतना सारा बखा नहीं पहूंगा, मैं आपको वही भिजन दिखाने के लिए कोशिश कर रहा हूँ, अगर आप होगा, तो मैं इसी के साथ आपको एक वाव, मतलब शुक्का मना देरता हूँ कि बहुत अक्षे करीके से तैयार हुए, ट्रेनिंग लिजिए, ताकि अपने को डेवलप के जिए, सेल्फ डेवलपमेंट कीजिए, आने बले समय में आपको बहुत बड़ा एक टीम का लीडर बनना है, आप से बहुत सरे लोग बहुत कुछ उमीद करेंगे, अगर हमी लोग अच्छे से नहीं सिकेंगे, नहीं जानेंगे, तो इतना बड़ा टीम को हम गाइड नहीं कर सकते, तो विद दैट मैं उमीद करता हूँ कि आने बले समय में आप लोग सब एक अच्छी फ्य के जजिये से आप पूरे करें, थैंक यू बरे बाइट